हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स अगर आपका भी सीलिंग फ़ैन ख़राब हो गया, फूक गया है या किसी भी वजह से नहीं चल रहा है, ख़राब हो गया है तो उसको rewinding कराना पड़ेगा। दोस्तों इसको देखिए, फ़ैन को खोल के दिखाता हूँ मैं आपको कि ये देखिए, ये फ़ैन जल गया है यहाँ से, इसका जो कॉइल है वो जल चुका है। तो फ्रेंड्स इसको अभी rewinding अगर कराना होगा तो rewinding कराने में कितना खर्चा आएगा ये देख सकते हैं आपको। आप इसकी पूरी कॉइल जल चुकी है ये, ठीक है। तो दोस्तों हमें इसको rewinding कराना है। rewinding मतलब दोबारा से बंधवाना है, तो बंधवाने में कितना खर्चा आता है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके की जो rewinding होती है उसमें कितना खर्चा आता है, कितना चार्ज लगता है, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर लेना। कोई भी जानकारी लेनी कमेंट करके ले सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहली बात देखिए, लोगों के मन में एक होता है क्या है कि जब हम इसको बंधवाने के लिए जा रहे हैं तो क्या इसका जो कॉपर है, क्यों कॉपर का रेट काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, तो क्या इसके कॉपर को हम लोग काट करके निकाल लें, मतलब इसका जो पुराना तार है क्या उसको काट करके निकाल सकते हैं, उसको बेच कबाड़ी को बेच करके क्या कुछ पैसा वापस ले सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये सवाल जो है ना ये ज़्यादातर लोगों के मन में रहते हैं, लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है अगर आप इसको काट देंगे। दोस्तों सीधी सी बात यह है कि जब हम इसका rewinding कराने के लिए जाएंगे तो जो पैसा हम उसको देंगे, ठीक है, वो पैसा हमें वही बताएगा जो हमारा पुराना कॉपर है उसको माइनस करके ही हमको पैसा बताया जाएगा, ठीक है। टोटल चार्ज कितना होता है दोस्तों मैं बताता हूँ आपको, लेकिन उससे पहले मैं ये बता दूँ कि वो जो चार्ज हमको बताएगा वो पुराने कॉपर को निकाल मतलब आपका माइनस कर करके ही बताएगा, ठीक है। और ये गलती कभी मत करना दोस्तों, क्योंकि जितना कॉपर आपका निकलता है पुराने फैन में, मतलब जो आपका जो पुराना फैन जल गया उसमें जितना कॉपर निकलेगा, जब वो rewinding होगा तो उसके वजन के बराबर ही कॉपर उसमें डाला जाता है। तो आप कभी भी ये गलती मत करना कि कॉपर को उसका तार निकालने की गलती मत करना, ठीक है फ्रेंड्स। दूसरी बात ऐसा है दोस्तों, अभी मैं आपको रेट की बात कितना चार्ज लिया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो दोस्तों ये कॉपर में फ़ैन है जो जल गया है वो कॉपर में फ़ैन है, जो rewinding करना है हमें वो भी कॉपर में कराना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर होता क्या है, देखिए ये कॉपर है, लेकिन दोस्तों इसमें होगा क्या, जिन लोगों को मालूम नहीं है उनके लिए मैं बता दूं, अगर आप इस फ़ैन को एल्युमिनियम में वाइंडिंग कराना चाहते हैं, यानी कि एल्युमिनियम में इसको बंधवाना चाहते हैं, तो दोस्तों ये फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि कोई पैसा आपको नहीं देना होगा, इसको फिर से rewinding कर दिया जाएगा एल्युमिनियम में और कोई पैसा नहीं दिया जाएगा, लिया जाएगा आपसे। वो इसलिए क्योंकि इसका जो पुराना कॉपर है उसका रेट ज़्यादा हो जाता है नए एल्युमिनियम वायर से, ठीक है, आप समझ रहे होंगे बात। इसका जो पुराना कॉपर इसमें से निकलेगा उसका जो पैसा है वो नया जो वाइंडिंग होगा उसके वायर के से ऊपर हो जाएगा, मतलब उससे भी ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए आपसे कोई पैसा नहीं लिया जाएगा दोस्तों। इसलिए जब भी आप वाइंडिंग कराएं तो इस बात का ध्यान दें कि आपका फ़ैन कॉपर में है या एल्युमिनियम। अगर कॉपर में है तो क्या आपको मैकेनिक कॉपर में ही बांध करके दे रहा है या एल्युमिनियम में बांध के दे रहा है, मतलब इस तरीके का फ्रॉड भी होता है काफ़ी बार। दोस्तों आप इसको एल्युमिनियम अगर कराएंगे तो ये फ्री में हो जाएगा, लेकिन दोस्तों ये गलती करना मत कभी भी एल्युमिनियम में बंधवाने की, क्योंकि अगर बाई चांस कभी भी आप उसके बाद में एल्युमिनियम के फ़ैन को फिर से कॉपर में अगर कराना चाहेंगे, जैसे एल्युमिनियम में ज़्यादा चलते नहीं है फ़ैन, ज़्यादा हीट बर्दाश्त नहीं कर पाता है एल्युमिनियम कॉपर के मुकाबले, तो दोस्तों अगर उसके बाद में आप फिर से इसको अगर कॉपर में वाइंडिंग कराना चाहेंगे तो दुगना रेट मालूम आपसे वसूला जाएगा, यानी कि दुगना रेट आपको देना होगा, ठीक है। आपका फ़ैन अगर कॉपर में है तो उसकी कॉपर में ही वाइंडिंग कराइए, ठीक है। जैसे कि फ्रेंड्स अगर आपको जितना भी चार्ज कॉपर से कॉपर लिया जा रहा है, अगर एल्युमिनियम के fan को अगर आप कॉपर में कराना चाहेंगे तो उससे डबल चार्ज आपको लगाया जाता है, ठीक है। तो आपको ये पूरा देख लेना चाहिए कि हमारा fan जो है वो कॉपर में है और कॉपर में ही हमको rewinding कराना है। इस तरीके का वाइंडिंग होता है दोस्तों, ठीक है। इसको अब आप, आप बात करते हैं दोस्तों कि इसमें कितना खर्च आता है। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप अगर आपका fan ख़राब हो गया तो पूरा fan उठा करके आप अगर मैकेनिक के पास में लेकर के जाएंगे, ठीक है, तो पूरा fan अगर आप लेकर के जाएंगे दोस्तों इस तरीके का स्टेटर निकाल करके नहीं लेके जाएंगे, मतलब जो मोटर है अंदर का उसको नहीं निकाल करके पूरा fan अगर आप उसको लेकर के जाएंगे मैकेनिक के पास तो दोस्तों इसका रेट लगभग में साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये कॉपर टू कॉपर वाइंडिंग का वो आपको वसूलेगा, जिसमें कि वो आपको ग्रीसिंग भी कर देगा और उसके साथ साथ में कंडेंसर वगैरह के कनेक्शन करके टोटल आपका fan चेक कर कर देगा, ठीक है। लेकिन वहीं दोस्तों अगर आप अपना पैसा बचाना चाहते हैं तो उसमें क्या कर सकते हैं आप ये देख लीजिए कि आप उसको फिर से फिट कर सकते हैं, जैसे आप खोलेंगे उस तरीके से फिर से फिट कर सकते हैं, ठीक है। फिट करने के वीडियो दोस्तों मेरे चैनल पर पहले से पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप फिट कर सकते हैं इस तरीके से तो दोस्तों आपको सिर्फ स्टेटर लेके जाना है, स्टेटर मतलब मोटर निकाल कर उसको लेकर के जाना है उसके पास में। तो दोस्तों उसका जो चार्ज होगा वो होलसेल वाला होगा, मतलब जो मैकेनिकों को मशीन वाला जो चार्ज लगाएगा आपकी rewinding करने का, वो चार्ज लगाएगा जो वो मैकेनिक लोगों को लगाता है, ठीक है। मैकेनिक लोग जो आपका fan बांध करके देते हैं उनके पास में बहुत कम मशीन होता है, वो दूसरे के पास में बंधवाते हैं और वो उनको होलसेल रेट लगाते हैं। तो वैसे रेट आपको भी लग सकता है। उसमें दोस्तों रेट होता है दो सौ रुपये का, ठीक है। दो सौ रुपये पर fan के हिसाब से उनको चार्ज लगता है, लेकिन वो आपको खुद से असेंबल करना होगा, ठीक है। I hope कि जानकारी आपके समझ में आ गई। कोई भी जानकारी लेनी कमेंट करके दे सकते हैं दोस्तों, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।